तो हेलो दोस्तों, Matel Mechanical यूट्यूब में आपका स्वागत है। तो गाइस हमारे चैनल पे आप जो नहीं तो हमारे चैनल सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को टच कर दो, क्यों नहीं, क्योंकि आने वाला वीडियो को आपको नोटिफिकेशन मिले। तो गाइस देखिए आज कुछ नए सीख लेते हैं टू व्हीलर के रिलेटेड। तो देखिए गाइस मेरे पास है ये TVS Max 100 और आज का इस वीडियो में मैं आपको उसकी किक का प्रॉब्लम आया है, उसकी जो क्रिक है देखिए वो इस तरह फ्री हो गई है। तो गाइस देखिए इसमें क्या प्रॉब्लम है और इसको कैसे सॉल्व करते हैं। तो गाइस मेरे वीडियो में आपको एंड तक बनने रहना है, तभी आपको उसका नॉलेज मिलेगा। तो देखिए गाइस आपको शायद मालूम पड़ता है कि उसकी क्लच प्लेट ख़राब हो गई है उसका इसी। तो गाइस देखिए ये किक फ्री हो गई है, वो प्रॉब्लम मैं आपको दिखा देता हूँ। तो देखिए सबसे पहले देखिए ये फोर पेल वाला जो उसका जो बोल्ट है वो बोल्ट आपको ओपन करना पड़ेगा और उसका क्लच कवर है पूरा ओपन करोगे तभी उसका नॉलेज मिलेगा। तो सबसे पहले देखिए गाइस उसको हम किक ओपन करते हैं। किक ओपन करने के बाद आपको मैं सारा क्लच कवर खोल के आपको मैं दिखा देता हूँ। तो चलो गाइस बारे में का रेक पाना लेकर सबसे पहले उसकी किक ओपन करनी पड़ेगी। किक ओपन करने के बाद उसमें जो प्रॉब्लम है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो गाइस देखिए जब ऐसा प्रॉब्लम आता है तो आपको शायद लगता है कि उसकी क्लच प्लेट ख़राब हो गई है, उसकी प्रेशर प्लेट ख़राब हो गई है, उसका सेंटर हब ख़राब हो चुका है। तो गाइस देखिए ये सब नॉलेज आपको कैसे मिलेगा, तो सबसे पहले उसका क्लच कवर ओपन करके बाद ही ये मिलेगा। तो गाइस देखिए इसमें उसकी जो क्लच प्लेट भी सही है, उसका क्लच सेंटर हब सब कुछ सही है, उसके बाद भी उसकी किक नहीं लगती। तो देखिए उसका किक का प्रॉब्लम है और किक का प्रॉब्लम सॉल्व सॉल्व करने के लिए गाइस टीवीएस में आपको पूरा इंजन ओपन करना पड़ेगा, तभी आपको एक किक का प्रॉब्लम सॉल्व होगा। तो गाइस इस वीडियो में आपको ये क्लच कवर ओपन करके मैं आपको दिखा देता हूँ जो प्रॉब्लम कहाँ हुआ है वो मैं आपको लाइव दिखा देता हूँ। तो गाइस देखिए TVs Sujuki में जो किक फ्री हो जाती है तो वो प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए आपको देखिए सबसे पहले क्लच कवर ओपन करके मैं आपको किक के बारे में जानकारी दे देता हूँ, क्योंकि उसकी जो किक है उसका प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए गाइस आपको इंजन है वो ओपन करना पड़ेगा, क्योंकि उसकी किक रेचेट सब कुछ देखिए बिल्कुल अंदर ही आते हैं। तो देखिए ये मैंने क्लच कवर ओपन कर दिया है, उसके बाद देखिए आपको मैं दिखा देता हूँ। तो गाइस देखिए जब उसकी स्प्रिंग टूट जाने के बाद किक नीचे ही रहती है, ऊपर नहीं आती, तो आपको किक स्प्रिंग न्यू डलवा देना चाहिए। तो गाइस देखिए इसमें किक स्प्रिंग की कोई दिक्कत नहीं है, दिक्कत उसकी किक रेचेट में है, वो भी आपको मैं दिखा देता हूँ। तो देखिए गाइस उसके बाद मैं किक लगा के आपको दिखा देता हूँ, क्योंकि उसकी किक स्प्रिंग सही है। किक स्प्रिंग कट जाने के बाद किक ऊपर ही नहीं आती, नीचे ही रहती है। तो देखिए उसकी स्प्रिंग सही है। उसका जो सारा प्रॉब्लम है उसका किक रेचेट में है, जो उसमें किक रेचेट में जो किक को लॉक करता है वो रेचेट उसमें टूट चुका है, इसीलिए उसको लॉक नहीं करता, इसलिए वो जो किक है वो फ्री रहती है। देखिए इस तरह फ्री हो जाती है। तो सारा इंजन ओपन करना पड़ेगा, इसलिए गाइस उसका प्रॉब्लम सॉल्व होगा। तो गाइस हमारा वीडियो पसंद आया तो लाइक करना।